In this video we will see one of the most important topics for UPSC prelims, and that is mapping. बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस जो ज्योग्राफी से आते हैं वो मैपिंग से आते हैं। अगर आपने मैपिंग अच्छी आपकी स्ट्रॉन्ग है ज्योग्राफी में तो आपको आपके ज़्यादातर क्वेश्चन सही हो जाते हैं, because इसी से आते हैं। अपन एनसीईआरटी पढ़ते हैं इलेवन ट्वेल्थ की, या कोई और सोर्स पढ़ते हैं, कोचिंग के नोट्स कहीं से भी आप पढ़ रहे हैं, बट जो मेन चंक आएगा ज्योग्राफी का वो मैपिंग से आएगा। तो इस वीडियो में अपन देखेंगे what to do, क्या करना है आपको मैपिंग में, जो कि सबसे बड़ा सवाल रहता है, और उसको किस तरीके से करना है। सबसे पहली और सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है do the P Y Q of last twenty years या लास्ट twenty two twenty five years. मैं तो ये भी कहूँगा कि पिछले आप 25 सालों की पी वाई क्यू कर लीजिए, जो भी मैपिंग का आया हो। बस मैपिंग की चीज़ें आपको करनी है, इसलिए ज़्यादा समय नहीं लगेगा। अच्छा, 3-4 घंटे में आप अगर जल्दी जल्दी देखेंगे, जो बुकें आती हैं उसमें डायरेक्टली ज्योग्राफी के क्वेश्चंस दिए रहते हैं, वो बस आपको देखने हैं, उसमें मैपिंग के क्वेश्चंस उठाने हैं और उन्हें कर लेना है, because they have very very high chances of repeat. पिछले 2-3 सालों से खास तर-, खास तौर से जो मैं देख रहा हूँ, जब तक मैंने पेपर दिया है पिछले 2-3 सालों में, तो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली क्वेश्चन आ ही जाता है पी वाई क्यू से। या तो डायरेक्ट आ जाएगा, indirectly in the sense options पे दिया रहेगा वो, जिससे कि आपको एक या दो ऑप्शन एलिमिनेट करने में मदद मिलेगा, जो कि बहुत हेल्पफुल होता है। और इतना कठिन नहीं है, आपको ये करना ही करना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी सब्जेक्ट्स, बाकी चीज़ों के केसेस में 5 साल या 10 साल के आप अगर पेपर लगा रहे हैं तो वो सफिशिएंट होता है, बट इसके केस में एटलीस्ट 20 से 25 साल के लगाइए, उसके नोट्स बनाइए छोटे, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। अगेन I am repeating, वो दिखने में ज़्यादा लग रहा है बट ज़्यादा समय नहीं लगता, बस उसको याद करना कठिन होता है, बार बार रिवाइज करिए और आपको याद रखना है वो। Then current affair magazine या पीटी 365 या जो भी आप करंट अफेयर्स का सोर्स फॉलो कर रहे हैं, उससे आपकी जो भी इसमें करंट अफेयर्स की मैपिंग है वो आपको करनी है। फिर बेसिक थिंग्स जो हैं जो करनी ही रहती हैं, जो लोगों को इतना पता नहीं रहता, कुछ लोगों को प्रायोरिटी वाइज से मैं आपको बता रहा हूँ, यानी कि अब क्योंकि समय इतना नहीं बचा है 2024 के लिए, तो इस प्रायोरिटी से आपको करना है, यानी कि पहले आपको ये सी-, ये चीज़ करनी है, वो आपका पूरा हो जाए तो आपको अगली चीज़ करनी है, because ये करना आसान रहता है, आपको अब बहुत एक दिन में सब कुछ हो जाएगा, करना आसान है, बट याद करना बहुत ज़्यादा कठिन है, चीज़ें भूल जाती हैं क्योंकि नई नई चीज़ें आपको सुनने मिलेंगी इसमें। तो सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है do the places in news. ये अगेन I am repeating, मैं कोई बहुत जनरल नहीं बता रहा हूँ कि पिछले 10 साल या वो ऐसा कुछ भी देख के किसी का सुन के, ये मैंने जो पिछले 2-3 साल में पेपर इतना ज़्यादा रैंडम आ रहा है उससे जो मैंने एक्सपीरियंस किया वो बता रहा हूँ कि प्लेसेस इन न्यूज़ आती हैं। जैसे 2022 में या 21 में शायद ये आया था अफगानिस्तान, because Afghanistan crisis थी।
2023 में शायद ये आया था यूक्रेन बॉर्डर। तो जो भी कंट्रीज न्यूज़ में है उनकी बॉर्डरिंग कंट्रीज पूछ ली थी उन्होंने, या जो भी सिटीज न्यूज़ में है उनसे रिलेटेड क्वेश्चन आ जाते हैं, तो ये आपको करना है। जैसे कि अभी इसराइल न्यूज़ में है या कोई भी और कंट्री न्यूज़ में आएगी कहीं की भी अफ्रीका कहीं पूरे वर्ल्ड में, उसकी बॉर्डरिंग कंट्रीज या उसके बारे में बेसिक आइडिया आपको होना चाहिए। कोई भी सिटी न्यूज़ में है, जैसे टर्की में अर्थक्वेक आ गया था कुछ समय 2023 के पेपर के समय, तो वो भी आपको पढ़ना चाहिए, भले ही वो आया नहीं पेपर में। तो इस तरीके की चीजें आपको करनी है, हाई चांसेस हैं कि इससे क्वेश्चन आ जाएगा। देन दूसरी प्रायोरिटी लिस्ट में आपको रखना है national park, wild life sanctuary, biosphere reserve, tiger reserve and wetland. इनमें से आपको सब कुछ याद करना बहुत कठिन है। जैसे कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी अब आप बहुत सारी हैं, 500 से ज़्यादा हैं, आप सारी याद कर ही नहीं सकते। नेशनल पार्क आपको एक रफ आइडिया हो सकता है कि कौन सा नेशनल पार्क कहाँ है, और कुछ कुछ नेशनल पार्क हैं जो बार बार रिपीट होते रहते हैं ऑप्शन में, वो जब आप पीवाईक्यू लगाएंगे तो आपको पता चलेगा, वो आपको कर लेने हैं। बायोस्फीयर रिजर्व आपको सारे अच्छे से पता होने चाहिए, tiger reserve most of the आपको सारे लगभग पता होने चाहिए, पता होना चाहिए इन द सेंस कि वो किस स्टेट में है और उनके अगर कुछ रिसेंट अच्छा हुआ है तो वो पता होना चाहिए। वेटलैंड आपको सारे पता होना चाहिए कि कौन से स्टेट में है, इससे भी हाई चांसेस है क्वेश्चन आने के, इससे भी आते रहते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं। Then major rivers of the India and of the world, जो भी इंडिया की मेजर रिवर्स हैं उनकी ट्रिब्यूटरीज कहाँ से ओरिजिन होती हैं, कहाँ एंड हो रही हैं, कौन कौन से स्टेट को ड्रेन करती हैं, ये आपको पता होना चाहिए। वर्ल्ड की जो भी मेजर रिवर्स हैं उनके बारे में भी आपको रफ आइडिया होना चाहिए, स्पेशली अफ्रीकन रिवर्स से, क्योंकि पिछले 2-3 सालों से मैं देख रहा हूं कि अफ्रीका से रिलेटेड क्वेश्चंस मैपिंग में एक दो आ ही जाते हैं, मिनिमम एक आ ही जाता है। Then seas in the world and their boundary country, जो भी सीज हैं, कैस्पियन सी, ब्लैक सी, जो भी सीज हैं, रेड सी, उन सारे के बारे में आपको आइडिया होना चाहिए और उनकी कौन कौन सी बाउंड्री कंट्रीज होती हैं पता ही होना चाहिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Then natural vegetation in India, आप कोई भी एटलस देखेंगे उसमें नेचुरल वेजिटेशन इंडिया का दिया होगा, यानी कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट कहाँ है, एल्पाइन कहाँ है, ठीक है, डेजर्ट्स कहाँ है, ये सब आपको रफ आइडिया होना चाहिए बिकॉज इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आ चुके हैं। देन और भी इतना करने के बाद और भी कुछ चीजें हैं जिससे क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं रिसेंट टाइम्स में, बट आपके पास समय है तो आप डेफिनेटली करें बिकॉज आने के चांसेस हैं। जैसे कि जो मेजर माउंटेन्स हैं इंडिया में, जो मेजर माउंटेन पासेस हैं, इंडियन डेट लाइन कौन कौन से स्टेट से पास होती है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कौन से स्टेट से पास होता है, है ना, सिमिलरली ट्रॉपिक ऑफ कैंसर या सिमिलरली ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन या इक्वेटर वर्ल्ड की कौन कौन सी कंट्रीज से पास होता है, मेजर माउंटेन रेंजेस वर्ल्ड की कौन सी हैं, मेजर लेक्स वर्ल्ड के कौन से हैं, स्ट्रेट्स कौन कौन से वर्ल्ड में हैं। देन कुछ एरिया हैं जो हमेशा इंपॉर्टेंट रहते हैं, जैसे कि साउथ ईस्ट एशियन रीजन, तो एटलीस्ट आपको उसकी कौन कौन सी कंट्रीज हैं, उनके कैपिटल क्या हैं, नॉर्थ से साउथ, ईस्ट से वेस्ट, इस तरह अरेंज करना बनना चाहिए, रफ आइडिया होना चाहिए आपको। वेस्ट एशियन की कंट्रीज, सेंट्रल एशिया की कंट्रीज, जो मेजर डेजर्ट कौन से हैं, बायोम्स कौन कौन से एरिया में वर्ल्ड के कौन कौन से मिलते हैं, तो ये आपको आइडिया होना चाहिए। ये प्रीलिम्स में तो फायदा करता ही है, बट मेंस में भी लगभग 100% है कि इससे रिलेटेड ज्योग्राफी में कुछ ना कुछ आएगा और आपको ये फायदा कर जाएगा, आपको डायग्राम या कहीं फायदा करेगा। तो इतनी चीजें आपको पता होना चाहिए। अगेन मैं अगर आपको बता दूं कि कौन सा सबसे इंपॉर्टेंट है, तो ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कुछ ऊपर की 3-4 चीजें, ठीक है, ये आपको बननी ही चाहिए।
और पीवाईक्यू तो सबसे ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको बनना चाहिए। तो ये कुछ चीज़ें थी कि आपको क्या क्या करना है, अब कैसे करना है इसका भी रफ आइडिया दे देता हूँ। जैसे पीवाईक्यू आप पढ़ रहे हैं तो पीवाईक्यू में क्वेश्चन है, उसके बाद उसका ऑप्शन दिया है वन टू थ्री फोर, मान लो चौथा सही है, तो आपको ये याद नहीं करना कि बस क्वेश्चन है ये देख लिया, ये जो तीन ऑप्शन दिए हैं इनके बारे में भी देखना है। बारे में देखने का मतलब ये नहीं कि आप उसके लंबे चौड़े नोट्स बना लें, बस उसके बारे में रफ आइडिया हो जाए। जैसे कोई रिवर है, अफ्रीका की कोई रिवर दी है वहां, तो आपको ये आइडिया हो जाए कि भाई यहाँ ईस्ट टू वेस्ट फ्लो होती है, कौन कहाँ ड्रेन होती है, कहाँ ओरिजिन होती है, बस उसकी ब्रांचेस भी याद करने की जरूरत नहीं है, बस हल्का सा रफ आइडिया हो जाए। सिमिलरली करंट की मैं तो करंट का याद कर लेना है, प्लेसेस इन न्यूज और ये सारी चीजें आपको पढ़नी है। अब जैसे national park, wild life sanctuary, biosphere reserve, tiger reserve, ये सब मैंने ऑलरेडी बता दिया किस तरीके से आपको करना है। और एक और चीज है, जैसे मैंने यहाँ कहा है ना कि जो major rivers in India and world specially Africa, Africa में रिवर्स के अलावा जो अफ्रीकन लेक्स हैं वो भी आपको पता होने चाहिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अफ्रीका से दो तीन सालों से हर साल एक क्वेश्चन आता है, ऑप्शन में रहता है, वो आएगा ही आएगा, इस साल भी बहुत हाई चांसेस हैं। प्लेसेस इन न्यूज से हर साल एक क्वेश्चन आता है। ये कुछ चीजें हैं जो आ ही रही हैं हर दो तीन सालों से, और ये कोई बहुत कम लोग पढ़ के जाते हैं, खासकर ये अफ्रीका का या कुछ यूनिक चीज है। आप ये करके जाइए, इससे आपके हाई चांसेस रहेंगे कि जो भी मतलब आ रहे हैं अगर इससे क्वेश्चन तो आपके बन जाए वो, है ना, ज्योग्राफी के मैपिंग से ही आते हैं और वो सही हो जाए। अब मैं ये नहीं कह रहा कि आपके हंड्रेड परसेंट सही हो जाएंगे, बिकॉज पेपर रैंडम है, इधर उधर कहीं से भी आ रहा है, बट एटलीस्ट इतना आइडिया आपको हो जिससे कि जो सबसे बन रहा है वो बन जाए, इससे ज्यादा वैसे भी कोई पढ़ के नहीं जाता। तो ये कुछ ये बहुत इंपॉर्टेंट एक पार्ट था जो मुझे लगा कि आपके साथ शेयर करना चाहिए कि किस तरीके से मैपिंग करें आप, मैपिंग को किस तरीके से तैयार करें, क्या क्या पढ़ें। मेन चीज ये दिक्कत होती है कि ये नहीं पता हो, क्लैरिटी होती कि क्या क्या पढ़ना है आपको। मैंने यहाँ एक पॉइंट वाइज बता दिया कि ये ये चीजें पढ़नी है, आप ये करके जाइए, आपके ज्यादातर जो क्वेश्चन सही हो जाएंगे, एटलीस्ट जो सबके सही हो रहे हैं वो आपके हो जाएंगे। आप कुछ बाहर का आ गया तो उसको कोई सही नहीं कर पाएगा और उसको सही करने की जरूरत भी नहीं है। Thank you all for watching the video.